Hello friends, welcome back to my YouTube channel. 12th pass out candidate के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो कि HCL टेक्नोलॉजीज़ की तरफ से है। ये ऑल इंडिया के 12th पास आउट कैंडिडेट के लिए, इनफैक्ट अगर आप अपने, अ, रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, अभी आपका रिजल्ट नहीं आया हुआ है, तो वो कैंडिडेट भी इसके लिए एलिजिबल रहेंगे इस प्रोग्राम के लिए। और ये जो HCL टेक्नोलॉजीज़ के द्वारा प्रोग्राम रन किया जा रहा है, उस प्रोग्राम का नाम है tech bee program. Tech bee program ये 2017 से इसको इंडिया में लॉन्च किया गया था। 2017, 2017 में ये इंडिया में लॉन्च किया गया था, जिसमें अभी ये करंटली कहाँ कहाँ पर रनिंग है, मींस अगर आप इसमें रजिस्टर होते हैं तो आपको कहाँ पर ऑल इंडिया में कहाँ पर आपको ट्रेनिंग के लिए जाना होगा। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है क्योंकि 12th पास आउट करने के बाद आपको फुल टाइम जॉब भी मिलेगी जो कि HCL टेक्नोलॉजीज़ में ही रहेगी। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आपने सिर्फ 12th पास आउट किया है और 12th के बाद आप जॉब करेंगे, लेकिन साथ में आप चाहते हैं कि अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू रखें, आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो टॉप यूनिवर्सिटीज़ से आप यहाँ पर ग्रेजुएशन भी कर सकते हैं। आपको टॉप यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने का मौका मिलेगा। जैसे अभी आप यहाँ पर देख रहे हैं विट्स पिलानी, विट्स पिलानी से आप कर सकते हैं, MIT university, Sastra university से भी आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं। तो ये जो प्रोग्राम है उन सभी कैंडिडेट के लिए जो कि 12th के बाद चाहते हैं कि जस्ट आफ्टर 12th में, अ, कुछ अर्न करें, कुछ, अ, साइड में जॉब करें और साथ में अपनी स्टडी को भी कंटिन्यू रखें, तो उनके लिए ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बेस्ट प्रोग्राम है, क्योंकि इसका जो आपका ट्रेनिंग रहेगा वो 12 मंथ का है, 1 ईयर का ट्रेनिंग रहेगा। और ट्रेनिंग के दौरान यानी आपका जो इंटर्नशिप होगा, इंटर्नशिप के दौरान आपको stipend भी दिया जाएगा और ये जो stipend रहेगा 10,000 पर मंथ रहेगा। ट्रेनिंग जैसे ही कंप्लीट होती है आपको जॉब भी मिलेगी, फुल टाइम जॉब मिलेगी, और जिसका एन, अ, जो पर एनम आपकी जो इनिशियल सैलरी रहेगी वो आई थिंक 2.5 लाख रहेगी। मैं अभी आपको और आगे जो इसका, अ, नोटिफिकेशन आया हुआ है वो हम यहाँ पर क्लियर कर लेंगे। सो, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप चाहते हैं कि आफ्टर 12th कुछ ऐसा कोर्स करें जिससे हम इसको हम job oriented course भी कह सकते हैं, क्योंकि इस कोर्स को करने के बाद आपको फुल टाइम जॉब मिल रही है, आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। पहले तो आपको इंटर्नशिप के दौरान stipend ही मिलेगा 10,000, उसके बाद जैसे ही आपकी जॉब फुल टाइम होती है तो इसमें आपकी सैलरी भी मिलेगी पर, अ, एनम इसमें कुछ दिया गया है जो कि हम अभी क्लियर कर लेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपको ग्रेजुएशन भी करना है साथ में आफ्टर 12th आप अपनी स्टडी कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो आपको ग्रेजुएशन करने का भी मौका मिलेगा, वो भी टॉप यूनिवर्सिटी से। तो ज़रूर इसमें अप्लाई कीजिए, रजिस्टर कीजिए। रजिस्टर आपको इसमें करना होगा। पूरी प्रोसेस क्या है मैं अभी आपको बता दूंगी, लेकिन, अ, इसके पहले अगर आप भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं या रजिस्टर करना चाहते हैं, सारी प्रोसेस मैं बताऊंगी। आप HCL टेक्नोलॉजीज़ की ऑफिशियल साइट से भी इसको चेक कर सकते हैं। सो चलिए अभी हम इसका जो नोटिफिकेशन है वो देखते हैं।
अब अभी आप ये जो देख रहे हैं ये न्यूज़पेपर की कटिंग है। न्यूज़पेपर में इसका जो विज्ञापन है वो आया हुआ है। इसकी ऑफिशियल साइट पर भी मैंने चेक कर लिया है, पूरा इंफॉर्मेशन इसमें दिया गया है। registration किस तरह से आपको करना है स्टेप बाय स्टेप इसमें दिया गया है। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं HCL टेक्नोलॉजीज़ की तरफ से, जिसमें आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, internship, stipend, employment and graduation भी आप इसमें कर सकते हैं, वो भी 12वीं कक्षा के तुरंत बाद, आफ्टर 12th। तो ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है अगर आप 12th के बाद कुछ कोर्स करके अर्न भी करना चाहते हो, ग्रेजुएशन भी साथ में करना चाहते हैं, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। eligibility करेंगे, इसमें eligibility रखी गई है भारत का निवासी, इंडियन सिटीजन इसमें अप्लाई कर सकता है, जिसमें 2021 या 2022 में मैथ या बिजनेस मैथमेटिक्स से आपने 12th पास आउट किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो रिजल्ट का वेट कर रहे हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और जॉब रोल देखिए, यहाँ पर आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद जो जॉब रोल रहेगा उसमें software developer, analyst, design engineer, data engineer, support and process associate शामिल है। सो ये जॉब रोल रहेगा। जब आपकी कंप्लीट हो जाएगी ट्रेनिंग तो आपको इस तरह से जॉब मिलेगी। प्रोग्राम हाईलाइट्स देखेंगे तो tech bee program में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों को उनकी ट्रेनिंग पूरी होने के बाद HCL टेक्नोलॉजीज में फुल टाइम नौकरी मिलेगी। इस प्रोग्राम में क्लासरूम ट्रेनिंग के साथ इंटर्नशिप के दौरान 10,000 stipend भी मिलेगा। प्रारंभिक वेतन जो इनिशियल सैलरी रहेगी वो 1.7 से 2.2 lakh per year per annum starting रहेगी, बाद में आपकी इंक्रीज भी हो सकती है। ये जॉब रोल पर भी डिपेंड करेगा आपकी जॉब रोल क्या रहेगा। उम्मीदवार को HCL टेक्नोलॉजीज के साथ काम करते हुए विट्स पिलानी, MIT यूनिवर्सिटी या शास्त्रा यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन करने का भी अवसर मिलेगा। और आज ही registration करें क्योंकि इसमें जो सीटें हैं वो सीमित है। अब इसमें आप रजिस्टर करेंगे तो क्या प्रोसेस रहेगी वो भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या इसमें 12th के साथ कोई परसेंटेज रिक्वायर्ड है, तो ऐसा नहीं है। अगर आप पासिंग मार्क आपके हैं, आपने 12th पास कर लिया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, कोई भी परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं है। आप ओनली पासिंग मार्क कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। 2017 में ये प्रोग्राम इंडिया में लॉन्च किया गया था, जिसमें करंटली अगर हम देखें तो नोएडा, लखनऊ, मदुरई, चेन्नई, नागपुर, बेंगलुरु, विजयवाड़ा, हैदराबाद में अभी ये अवेलेबल है। सो आपकी जो ट्रेनिंग रहेगी वो भी इन्हीं लोकेशन में रहेगी, नोएडा, लखनऊ, मदुरई, चेन्नई, नागपुर, बेंगलुरु, विजयवाड़ा एंड हैदराबाद। अगर आप इसमें रजिस्टर होते हो सिलेक्शन आपका इसमें हो जाता है। सो ट्रेनिंग लोकेशन हो गया, परसेंटेज कोई भी रिक्वायर्ड नहीं है। एंड uh, मैं आपको इसकी ऑफिशियल साइट पर ले चलती, वहाँ पर मैं आपको बता देती, लेकिन uh, इसके पहले मैं अपने इस चैनल पर प्राइवेट जॉब वैकेंसीज ही अपलोड करती थी। तो एक प्राइवेट बैंक पर मैंने वैकेंसी इंफॉर्मेशन मैंने दिया था, वहाँ से कॉपीराइट क्लेम मुझे आया था, इसलिए मैं यहाँ पर इसकी ऑफिशियल साइट आपको नहीं बता पाऊँगी।
लेकिन मैंने एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ की पूरा डिटेल ऑफिशियल साइट पर जाकर के पूरा डिटेल चेक कर लिया है। अभी इसके registration स्टार्ट हैं और सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे भी दी है। आप उसके ऑफिशियल साइट पर जाकर के करियर ऑप्शन में जाएंगे, वहां पर आपको tech bee program दिखेगा, नो मोर पर आप क्लिक करेंगे, जॉब प्रोग्राम पर जाएंगे, स्टेप बाय स्टेप आप स्क्रॉल करते जाएगा, सारे स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी इंफॉर्मेशन आपको वहां मिल जाएगी। Eligibility, program, duration, stipend, job role, registration कैसे करना है वो भी मैं स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर बता देती हूँ। सबसे पहले आपको जैसा मैंने बताया आप उसी तरह से क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे career option में, जॉब रोल में जाकर के, तो registration का ऑप्शन आएगा। Registration ऑप्शन पर जब आप जाएंगे उसके नीचे उसमें दिया गया है कि registration आप कर लेंगे। देन आपको H C L CAT C A T यानी बेसिक करियर एप्टीट्यूड टेस्ट आपको देना होगा, जिसमें आपसे quantitative aptitude, logical reasoning and language ability से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे। ये टेस्ट आपको क्लियर करना होगा। जब आप ये टेस्ट क्लियर कर लेंगे तो आपका इंटरव्यू होगा, फेस टू फेस इंटरव्यू होगा। उसके बाद अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो आपको वन ईयर की ट्रेनिंग के लिए सिलेक्ट कर लिया जाएगा और जो भी बेनिफिट्स हैं आपको दिए जाएंगे। रजिस्टर करने के लिए आप इसकी ऑफिशियल साइट पर जाएंगे तो जैसा जैसा मैंने बताया वहां पर भी आपको लिंक मिल जाएगा और यहाँ भी आप देख रहे हैं bit dot ly dot tech V two thousand twenty one, इस पर जाकर के या आप इस नंबर पर मिस कॉल दे सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। सो आप भी एक बार इसकी ऑफिशियल साइट चेक कर लीजिएगा। ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है 12th पास कैंडिडेट के लिए जिन्होंने मैथ या बिजनेस मैथमेटिक्स से किया हुआ है। ओके, सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। Thank you.